तो ये देखिए हमारा मटर का जो कढ़ी बन के तैयार है, इसका टेक्सचर कितना बढ़िया है।
हेलो फ्रेंड्स, मैं राजीव और राजीव किचन इन्फॉर्म आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे हरे मटर की कढ़ी। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
इस रेसिपी के लिए हम सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे। आप चाहे तो फ्राई पैन में भी इसे बना सकते हैं। उसमें तेल डालेंगे, तेल हमें ज़्यादा नहीं डालना है। और उसमें खड़ा जीरा ऐड करेंगे। तेल हमने लगभग डेढ़ चम्मच के आसपास लिया है और खड़ा जीरा आधी चम्मच के आसपास। और उसके बाद हरी मिर्च और प्याज हम डालेंगे। प्याज हमने एक मीडियम साइज़ का लिया है और मिर्च जो है दो से तीन हमने लिया है। तो प्याज, मिर्च और खड़ी जीरा को अच्छे से हम भूनेंगे और इसे सुनहरा होने तक इसे पकाएँगे प्याज को। ये जो हरे मटर की कढ़ी है ना दोस्तों, बहुत ही अच्छी लगने वाली है। शायद यूट्यूब पे ये पहली बार रेसिपी बनने जा रहा है। और यहाँ पे हम जो स्प्रिंग अनियन होता है, जिसे कच्चा प्याज का पत्ता बोलते हैं, तो आपके पास हो तो ऐड कर दें, नहीं हो तो ये ऑप्शनल है। इसे डाल देंगे तो इसका टेस्ट और ही अच्छा लगेगा। तो आपके पास हो तो ठीक है, नहीं भी हो तो नहीं हो तो भी ठीक है। तो अब हम यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे इसमें। अदरक हमने एक इंच के आसपास और लहसुन छः से सात कलियाँ लिया है, उसे दोनों को अच्छे से कूट के इसका पेस्ट तैयार किया है। और मसाले हम यहाँ पे आधी से थोड़ी ज़्यादा चम्मच धनिया पाउडर और आधी चम्मच हल्दी पाउडर का इस्तेमाल करेंगे। कश्मीरी लाल मिर्च आपके पास हो तो ऐड करें, नहीं तो आप नहीं भी ऐड कर सकते हैं। बस बहुत ही कम मसाले से ये रेसिपी बनने वाला है। तो मसाला डालने के बाद हम यहाँ पे पानी ऐड करेंगे और पानी ऐड करने के बाद इसे अच्छे से भूनेंगे मसाले को। तो मसाले को हम तीन से चार मिनट तक भूनेंगे ताकि मसाला हमारा तेल छोड़ने लगे। ये देखिए हमारा तेल अलग होने लगा है मसाले से, इसका मतलब है कि मसाला हमारा भुन चुका है। ये देखिए कितना अच्छा मसाला भुना है। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे टमाटर। तो टमाटर हमने एक मीडियम साइज़ का लिया है।
और इसे हम ढक के लगभग तीन से चार मिनट तक पकाएँगे मीडियम फ्लेम पे, ताकि अच्छे से पक जाए। तो ये देखिए हमारा टमाटर भी सॉफ्ट हो चुका है अच्छे से। ये पूरा गला नहीं है, हमें केवल सॉफ्ट करना था। तो अब हम यहाँ पे हरा मटर ऐड करेंगे। ये मटर लगभग डेढ़ सौ ग्राम के आसपास है फ्रेंड्स। टोटल मटर हमने 300 ग्राम के आसपास लिया था। आधी मटर को हमने खरा डाला है, आधी मटर का हमने मिक्सी जार में पेस्ट बना के रखा हुआ है, उसको डालेंगे बाद में। तो इसमें थोड़ी सी हम नमक ऐड करके, थोड़ी सी पानी ऐड करके हम इसे ढक के पकाएँगे। तो ये देखिए कितना अच्छा ये बन के तैयार हुआ है। ये हमारा मटर भी पक चुका है। इसको हम चार से पाँच मिनट तक ढक के पकाएँगे बिल्कुल लो टू मीडियम पे। तो अब हम यहाँ पे पेस्ट किया हुआ हम हरा मटर जो था उसे हम ऐड करेंगे। ये लगभग डेढ़ सौ ग्राम के आसपास हमारा हरा मटर पिसा हुआ है। आप मिक्सी जार में इसे अच्छे से दरदरा पीस लें और उसके बाद इसे भी लगभग चार से पाँच मिनट तक हम लगातार चलाते रहेंगे ताकि ये अच्छे से भुन जाए। ये अच्छे से भुन जाएगा, फिर ये जो कढ़ी बनेगी बहुत ही ज़बरदस्त बनेगी, बहुत ही अच्छा टेस्ट इसका होगा। तो अब हम थोड़ी सी पानी ऐड कर लेंगे इसमें और आपको ग्रेवी जितना गाढ़ा पतला पसंद हो उस हिसाब से आप पानी डाल सकते हैं इसमें। तो अभी और पानी ऐड करना पड़ेगा इसमें क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा गाढ़ी है। आप चावल के साथ खाएंगे तो थोड़ी सी पतली रख सकते हैं, अन्यथा रोटी के साथ में थोड़ी गाढ़ी रखेंगे। और इसे हम इसे भी लगभग तीन से चार मिनट तक अच्छे से बॉयल आने तक पकाएंगे। और लास्ट में हम थोड़ी सी गरम मसाला इसमें ऐड कर दिए हैं ताकि इसका टेस्ट जो है और अच्छे से निखर के आए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये लगभग फाइनली पक चुका है। और ये जो हरे मटर की कढ़ी है, ये देसी मटर का बनाए तो आपको बहुत ही ज़्यादा टेस्ट लगने वाला है। वैसे पोल्ट्री वाली जो मटर होती है उसका थोड़ा सा मिठासपन आता है। तो ये देखिए हम इसकी अब प्लेटिंग कर लेते हैं। ये देखिए है ना, इसका कितना अच्छा टेक्सचर है। ये देखने में जितना टेस्टी लग रहा है फ्रेंड्स, ये टेस्ट में कहीं उससे ज़्यादा है। नहीं तो आप एक बार अपने घर पे इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी है।
फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि इसी तरह की रेसिपी आपको आगे भी मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।